देखिए ये ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन है, आरडी का example 14 है। क्या दिया है, P n is equal to x power two n minus y power two n is divisible by x plus y for all the values of n. ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन रटिएगा नहीं। क्यों? ये जो एन है ना, कभी कभी कहते हैं for all even values of n, तो ये ध्यान रखिए कि इवन वैल्यू ऑफ एन में एन की पहली वैल्यू वन नहीं रखी जाएगी, टू रखी जाएगी। अगर इवन वैल्यू होगी तो पहली वैल्यू टू होगी, फिर अगली वैल्यू टू के होगी, फिर आगे टू के प्लस टू होगी। भाई जो भी टू का मल्टीपल होगा वही तो आप लिखोगे ना, तो ये ध्यान रखिएगा आप। ठीक है, तो पहले स्टेप वन करेंगे, यहाँ चूंकि ऐसा नहीं दिया गया है, स्टेप वन जैसा कि हर क्वेश्चन में करते आए हैं, for n is equal to one, तो ये क्या आएगा, P one is equal to x to power two minus y to power two, इसको लिख सकते हैं x plus y into x minus y. अब बताओ ये एक्स प्लस वाई से डिवाइड हो जाएगा? अरे भाई इसके अपान में लिखोगे एक्स प्लस वाई तो एक्स प्लस वाई उड़ा देगा इसको, तो is divisible by, is divisible by x plus y, यानी ये एक्स प्लस वाई से डिविजिबल हो रहा है। ठीक है, स्टेप टू देखिए क्या लिखेंगे। स्टेप टू में क्या लिखेंगे कि let for n is equal to k it is divisible, divisible by x plus y. हमने कहा ये अगर n को k लिख देते हैं तो ये डिविजिबल होगा, मान लेते हैं, तो यानी कि ये हो जाएगा p k is equal to x power two k minus y to power two k. देखो अगर ये x प्लस वाई से डिविजिबल है मतलब क्या होता है, x प्लस वाई का कुछ गुना होगा ना, टू टाइम्स थ्री टाइम्स, तो हमने कहा ये लैम्डा टाइम्स आ रहा है x प्लस वाई के, तभी तो ये कट गया ना, x प्लस वाई डिवाइड करेगा और लैम्डा उसका आंसर आ जाएगा। तो इसको एक क्वेश्चन नंबर वन डाल दो, अब वन वहां नहीं डाला है तो यहीं डाल दो। अब स्टेप थ्री थोड़ा गड़बड़ करता है, डिविजिबल में थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है। For n is equal to k plus one यहाँ लिखते हैं तो क्या आएगा, ये आएगा x power two k plus two हो जाएगा minus y power two k plus two. अब यहाँ से ये रिजल्ट बाहर निकालना है, थोड़ा टेक्निक होती, टेक्निक यहाँ पर लिखती है। यहाँ पर आप x to power two k कर दो इंटू वाई स्क्वायर इतना प्लस कर दो, और x to power two k कर दो plus into y square minus कर दो, या y to power two k into x square y to power two k into x y square, ये माइनस कर दो प्लस कर दो। देखो ध्यान से, कोई फर्क पड़ता नहीं, आप सेम चीज प्लस करोगे माइनस करोगे, कोई दिक्कत है। अब देखो ये रिजल्ट हमको चाहिए, इसको क्या लिख सकते हैं, ये लिखा है x to power two k into x square. आप जानते हैं बेस इक्वल होता है तो पावर इस प्रकार से लिखी जाती है, और minus y to power two k into y square plus x to power two k into y square minus x to power two k into y square. अब कॉमन वामन लेने का काम करो, ये ध्यान रखिएगा आपको क्या रिजल्ट लाना है, है ना।
देखिए राइटिंग गंदी है इसलिए बड़ा बड़ा लिखते हैं तो थोड़ा सा हो जाता है। देखो अगर इन दोनों इक्वेशंस को देखो, इसको और इसको, क्योंकि मा-, हमको अब फैक्टर करने पड़ेंगे ना, और यहाँ से x power two k common ले लो तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ बचेगा x square minus y square, और इन दोनों को देखो और यहाँ से वाई स्क्वायर कॉमन ले लो प्लस वाई स्क्वायर कॉमन ले लो, तो यहाँ बचेगा x to power two k positive, x to power two k positive minus y to power two k negative. समझ में आई बात, आ गई ना। अब देखो ध्यान से, ये एक्स टू पावर टू के है, इसको क्या ले सकते हो, x plus y into x minus y plus y to power two, और इसकी वैल्यू अभी आप lambda times of x plus y लिख चुके हो। आपने यहाँ क्या किया है, यूजिंग किया है इक्वेशन वन का। अब आपको क्या कॉमन दिख रहा है, यहाँ से एक्स प्लस वाई कॉमन दिख रहा है ना, यहाँ क्या बचेगा, x power two k in bracket x minus y plus, x, ये कॉमन ले लिया है तो लैम्डा इंटू वाई स्क्वायर। जरा ध्यान से देखिए आप, ब्रैकेट के बाहर क्या लिखा है, एक्स प्लस वाई लिखा है ना, और ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा है, ये टेक्निक थोड़ा अप्लाई करनी पड़ेगी यहाँ पर, ये टेक्निक आएगी। ब्रैकेट के अंदर कुछ भी लिखा है, कुछ तो रिजल्ट आएगा ना, वन टू थ्री फोर पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे एक्स वाई कुछ भी आएगा। तो अगर अपान में एक्स प्लस वाई कर दोगे तो इसको उड़ा देगा, पूरा कट जाएगा ना। तो is also divisible by divisible by x plus y, so it is divisible by x plus y for all the values of n. तो this is question number 21, note करिए।